Hello to all my dear students, my name is Sumit Rana. बच्चों आप सभी का हमारे sumit rana BSc classes में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि बच्चों आप सभी लोग जानते हैं कि B.Sc.3rdyear का जो जूलॉजी का पहला पेपर हमारा चल रहा है, वो यहाँ पर मैं उस पहले पेपर की पूरी कंप्लीट सीरीज़ को आप लोगों के बीच में यूट्यूब के ऊपर प्रोवाइड कराने की कोशिश कर रहा हूँ, जिसमें लगातार मैं आप लोगों को वीडियो लेक्चर प्रोवाइड कर रहा हूँ। कभी-कभी थोड़ा लेट हो जाते हैं, कारण क्या है कि और भी बहुत सारी CLASSES लेनी होती, जिस कारण थोड़ा सा आपको कंटेंट प्रोवाइड करने में थोड़ा सा डिले हो रहा है। लेकिन कोशिश ये है कि मैं जल्द से जल्द आप सभी का ये पेपर कंप्लीट करा दूंगा ए टू जेड आपके YouTube channel sumit rana BSc classes पे ही। तो अभी तक अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे मैं जो भी वीडियो लेक्चर यहाँ पर डालूंगा वो आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। चलिए बच्चों, तो यहाँ पर हम लोग डिस्कस करते हैं आज का जो हमारा लेक्चर रहेगा, लेक्चर 11 है वेक्टर ऑफ पेस्ट के ऊपर। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इस पूरे, पूरी सीरीज या पूरे पेपर का ये लेक्चर 11 है हमारा, और ये पूरे लेक्चर 11 के अंदर हम कंप्लीट कर लेंगे Rodents के ऊपर। काफ़ी क्वेश्चन आते हैं यहाँ पर, शॉर्ट क्वेश्चन भी बनते हैं, एक रोडेंट के ऊपर पूरा लॉन्ग क्वेश्चन भी बनता है। रोडेंट लाइक rat के ऊपर ही आपका पूरा बनेगा। रोडेंट कहने, Rodents कहने का मीनिंग क्या होता है? देखिए, Rodents कहने का मतलब होता है कि rat के जितनी भी स्पीसीज हैं या जितनी भी ऑर्डर रोडेंशिया, जो ऑर्डर रोडेंशिया रखा गया, उस ऑर्डर रोडेंशिया में जितने भी मैमल्स को इंक्लूड किया गया है उन सभी को हम Rodents कहते हैं। मैमल्स अलग-अलग होते हैं, राइट, राइट, लेकिन वे मैमल्स, वे मैमल्स जो ऑर्डर रोडेंशिया में इंक्लूड किए गए उनको Rodents कहते हैं। और इसमें स्पेशली हम लोग rat मीनेस के बारे में पढ़ेंगे। rat मीनेस क्या होता है? देखिए, rat मीनेस कहने का मतलब होता है कि चूहों के द्वारा जो हमको हार्मफुल एक्टिविटी या हार्म पहुंचाया जाता है, हमारे अनाजों को नुकसान पहुंचाते हैं ये चूहे, हमारे कपड़ों को भी नुकसान पहुंचाते हैं, घरों में बिल बना करके रहते हैं तो जो दीवार की नींव है वो भी आपकी डैमेज हो रही है। तो चूहों और चूहों से होने वाले डैमेज को हम क्या कहते हैं? rat मीनेस कहते हैं। ठीक है, और इसके कंट्रोल क्या है उसको समझना है। जैसा कि आज के इस लेक्चर में हम लोग, कंप्लीट लेक्चर में हम लोग यहाँ पर rat का क्लासिफिकेशन देखेंगे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, rat का क्लासिफिकेशन आपको पढ़ना है, राइट। इसके हैबिट हैबिटेट के बारे में मैं बताऊंगा, और rat कितने प्रकार के होते हैं, type of rat and rat control, rat के कंट्रोल करने के जो वेरियस मेथड हैं, विभिन्न प्रकार के जो विधियां हैं, वो किस तरीके से इनको कंट्रोल किया जा सकता है। इसमें आपका केमिकल मेथड है, फिजिकल मेथड है, और एक बहुत इंपॉर्टेंट है जिसको हम लोग बोलते हैं रोडेंटिसाइड्स। इसके ऊपर एक शॉर्ट नोट आता है, वो भी आप लोग यहाँ पर अच्छे से समझ लीजिएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग Rodents को। तो Rodents क्या होते हैं ये तो आपको पता है कि क्लास मेमेलिया के ऑर्डर रोडेंशिया में जितने भी मैमल्स को इंक्लूड किया गया है उन सभी को Rodents कहते हैं। अब इसमें आपका Rat के अलावा स्क्वायरल भी आती है, ठीक है, स्क्वायरल हो गया, Rat हो गया, बहुत सारे हैं, ठीक है। आगे मैं चार्ट बना कर दूंगा आपको, उसमें पूरा लिखा हुआ है कि Rodents में कौन-कौन इंक्लूड है। अच्छा, Rat का जो क्लासिफिकेशन है उसको समझना है तो देखिए यहाँ पर जो किंगडम होगा वो इसका क्या होगा, Animalia, right, phylum Chordata, class Mammalia, order Rodentia. ये इंपॉर्टेंट है, जितना ऑर्डर रोडेंशिया के अंदर जितने भी मैमल्स को इंक्लूड किया गया है तो सभी क्या हैं, Rodents हैं। और जो उसकी फैमिली है वो क्या है, म्यूरिडी, और जीनस क्या होगा, रैटस। जीनस क्या होगा, रैटस। अब रैटस की कई स्पीसीज यहाँ पर पाई जा रही हैं पूरे विश्व में, पूरे विश्व में कई स्पीसीज रैटस की पाई जा रही। इंडिया में करीबन 110 स्पीसीज पाई जाती हैं, जिनमें से 70 स्पीसीज ऐसी हैं जो मोस्ट कॉमन फॉर्म में पाई जा रही हैं, और उनमें से भी 4 से 5 स्पीसीज ऐसी हैं जो बहुत ही ज़्यादा डैमेज करती हैं हमारे अनाजों को, मतलब सीरियल्स को, ठीक है, गोदाम में जहाँ रखे गए हैं सीरियल्स को, जिन गोदाम में रखा जाता है वहाँ पर क्रॉप जहाँ पर इम्प्रूव कराई जा रही है, क्रॉप जो है ना उगाई जा रही है खेतों में, ठीक है, तो वहाँ पर ये डैमेज करते हैं और घरों में भी ये रहते हैं, ठीक है। तो देखिए कुछ खास बातें हैं वो समझते हैं यहाँ पर क्या कि देखिए वह सभी एनिमल्स, ठीक है, जिन्हें क्लास मेमेलिया के ऑर्डर रोडेंशिया में रखा जाता है उन्हें सामान्यतः Rodents कहते हैं। उन्हें क्या कहते हैं बच्चा, Rodents कहते हैं। तो जितने भी जितने भी एनिमल्स जो क्लास मेमेलिया के ऑर्डर रोडेंशिया में इंक्लूड है उन सभी को हम क्या कहते हैं, Rodents कहते हैं। सेकेंड पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, इन मेमेलियंस का मुख्य लक्षण, ये जितने भी मेमेलियंस हैं इन सभी का जो मेन कैरेक्टर होता है इनकी ऊपरी व निचले जबड़े, यानी इनका जो ऊपरी अपर जॉ और लोअर जॉ है, इनमें पाए जाने वाले इंसीजर टीथ, इंसीजर टीथ काफी डेवलप होंगे, स्ट्रांग होंगे, लाइक ये आगे के, ये आगे के जो दांत आप देख रहे हैं चार ऊपर चार नीचे, दिस इज कॉल्ड इंसीजर। और ये चूहों के अंदर ज्यादा डेवलप होते हैं, वहां पर कैनाइन एब्सेंट होते हैं, तभी आप देखेंगे चूहों के आगे के दांत बड़े होते हैं, किसी किसी के आगे के दांत बड़े होते हैं तो हम लोग उसको जो है ना चिढ़ाते हैं कि चूहों की तरह दांत है तुम्हारे, चूहिया हो क्या, है ना, चूहा हो क्या, इस तरीके से उसको चिढ़ाया जाता है। तो ये एक्चुअल में इंसीजर टीथ होते हैं जो रोडेंशिया क्लास के अंदर जितने भी मैमल्स पाए जाते हैं उनके आगे के दांत या अपर एंड लोअर जॉज में जो आगे के दांत होते हैं इंसीजर टीथ, ये हमेशा लाइफ टाइम परमानेंट ग्रोथ करते रहते हैं, ठीक है, परमानेंटली ग्रोथ ही करते रहते हैं, क्योंकि इन्हीं से ये काटते हैं, कुतरते हैं चीज़ों को, है ना, फूड को, ग्रेन्स को, सबको कुतर के खाते हैं, राइट। तो इनके दांत डैमेज भी हो जाते हैं आगे के, तो वो ग्रोथ कर जाते हैं, राइट। तो इंसीजर टीथ होते हैं जिनकी लाइफ टाइम परमानेंट ग्रोथ होती रहती है।
ठीक है, नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है, इनकी स्पेसिफिक इंसीजर टीथ के कारण, इन्हीं स्पेसिफिक इंसीजर टीथ के कारण, ये जितने भी अब जाहिर सी बात है स्पेसिफिक इंसीजर टीथ ही हैं तो हैं, के कारण यह एनिमल्स अत्यधिक रूप से काटने व कुतरने में सक्षम होते हैं। अब इंसीजर टीथ मोर डेवलप है यहाँ पर, है ना, जिस कारण ही ये कैसे होंगे, बहुत ही एक्टिव होंगे, बहुत ही एक्टिव होंगे किसी चीज को काटने के लिए या उसको कुतरने के लिए, ठीक है, सक्षम होते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Rodents क्लास मेमेलिया की कंप्लीट पॉपुलेशन, यानी कि जो क्लास मेमेलिया है उसमें जो Rodents हैं और क्लास मेमेलिया में जो Rodents रखे गए हैं वो क्लास मेमेलिया की जो पूरी कंप्लीट पॉपुलेशन है, क्लास मेमेलिया जितने भी एनिमल्स रखे गए उन सभी में से 40% भाग में से एक है, ठीक है, यानी 40% पार्ट जो अगर आप देखेंगे क्लास मेमेलिया के अंतर्गत जितने भी मैमल्स इंक्लूड किए गए हैं उनमें से Rodents का पॉपुलेशन ज़्यादा है, ठीक है, और 60% अदर टाइप के मैमल्स को इंक्लूड किया गया है। तो 40% जगह बना ली किसने, Rodents ने। तो Rodents क्लास मेमेलिया की कंप्लीट पॉपुलेशन का 40% भाग में से एक है या 40% भाग है जो कि पूरे विश्व में पाए जाते हैं, ये होल वर्ल्ड्स में आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट, Rodents में मुख्य रूप से Rat, अब Rodents में आता क्या क्या है, Rat हो गया, माइस हो गया, स्क्वायरल हो गया, ठीक है, गिनी पिग हो गया, बीवर हो गया, ठीक है, हैमस्टर हो गया आदि को इंक्लूड किया गया है। और भी बहुत सारे रखे गए हैं जो कि अत्यधिक स्मॉल व मीडियम साइज वाले होते हैं। ये देखिए एक चार्ट मैंने यहाँ पर गूगल से निकाल करके डाल दिया है, ठीक है। Mammals in rodent family, rodent family Rodentia, mammals in rodent family जितने भी यहाँ पर है Rodentia order, rodents family Rodentia order के अंदर देखिए यहाँ पर जिब जर्बिल हो गया, चिपमुंक हो गया, माउस हो गया, ग्रे स्क्वायरल हो गई, है ना, फ्लाइंग स्क्वायरल हो गई, उड़ने वाली जो स्क्वायरल है, गिलहरी जिसको हिंदी में कहते हैं ये, ठीक है, बहुत सारे यहाँ पर देखिए सबका स्ट्रक्चर यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, राइट। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, Rodents अपनी हैबिट व हैबिटेट के या हैबिट व हैबिटेट में एक दूसरे से अलग होते हैं। अब जो Rodents हैं यहाँ पर, Rodents इन द सेंस सारे के सारे रोडेंट जितने भी मैमल्स के अंतर्गत Rodents क्लास रोडेंशिया में जितने भी रखे गए हैं मैमल्स, वो अलग अलग हैबिट हैबिटेट के होते हैं, उनका आवास और वास स्थान के आधार पर वो अलग अलग प्रकार के होते हैं, ठीक है, एक दूसरे से अलग होते हैं। जैसे मोस्ट ऑफ Rodents, अधिकतर जो Rodents होते हैं वो आपको टेरेस्ट्रियल रीजन में देखने को मिलेंगे, ठीक है, टेरेस्ट्रियल रीजन पे ही मिलते हैं। ये एर्बोरियल भी होते हैं, वृक्षवासी, वृक्षों पर, जैसे स्क्वायरल आपको वृक्ष पर ही मिलेगी। एक्वाटिक मैमल्स भी होते हैं और बरोइंग हैबिटेट में रहते हैं। चूहों की बात करें तो ये बरोइंग हैबिटेट में रहते हैं।
लिखा हुआ है इंडिया में rat अत्यधिक रूप से पाया जाने वाला रोडेंट में से एक है। हमारे इंडिया में अत्यधिक रूप से rat आपको देखने को मिलेगा, हर घर जो है ना तिरंगे के साथ में आपको rat भी मिलेगा, चूहा भी मिलेगा, जो पूरी कंट्री में पाया जाता है, पूरे इंडिया में आपको देखने को मिलेगा। तथा क्रॉप व अदर यूजफुल मटेरियल्स को हानि पहुंचाता है। जो हमारी क्रॉप्स हैं और भी जो अनयूजफुल मटेरियल्स हैं उन सभी को ये क्या कहते हैं, डैमेज करते हैं, हानि पहुंचाते हैं। अच्छा, इसका पीडीएफ फाइल आपको हमारे Telegram group sumit rana BSc classes में मिल जाएगा। ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए आप सबसे पहले अपने फ़ोन में टेलीग्राम को लोड कीजिए गूगल प्ले स्टोर से, फिर वहाँ पे सर्च कीजिए sumit rana BSc classes, आ जाएगा। नहीं मिलता है, मिल तो जाएगा फिलहाल, फिर भी अगर आप वहाँ पर नहीं सर्च कर पा रहे तो इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया हुआ है, उस पर क्लिक करके आप डायरेक्ट ज्वाइन कर जाएंगे और इसका पीडीएफ वहां से आप प्राप्त कर लेंगे। और इसका ही नहीं बल्कि जितनी भी क्लास अभी मैं रिसेंटली ले रहा हूँ उन सभी की CLASSES का पीडीएफ फाइल आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, rat तथा इनके कारण होने वाली हानियों को सामान्य रूप से rat मीनेस कहते हैं। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं, rat मीनेस। तो rat और rat से होने वाली हानियां, इनको कंप्लीट फॉर्म में rat मीनेस कहते हैं। देखिए कुछ खास बात लिखी हुई है, rat इंडिया में लगभग, rat की इंडिया में लगभग 110 स्पीसीज पाई जाती है। ठीक है, जिनमें से 70 स्पीसीज मोस्ट कॉमन स्पीसीज में से हैं। इंडिया में 10 मिलियन से भी अधिक rat की पॉपुलेशन पाई जाती है, यानी कि 10 मिलियन से अधिक rat की क्या पाई जा रही है, पॉपुलेशन पाई जा रही है। और पूरे विश्व में अगर इसकी पॉपुलेशन देखी जाए तो forty two thousand and fifty hundred crore, forty two thousand fifty, forty two thousand five hundred crore population देखने को मिलेगी। 42,500 करोड़ पॉपुलेशन यहाँ पर 42,500 के आसपास पॉपुलेशन आपको देखने को मिलती है। अब देखिए अगर हम लोग rat के टाइप की बात करें या rat की स्पीसीज की बात करें तो वो कौन-कौन सी हैं, है ना। तो स्पीसीज ऑफ rat या टाइप ऑफ rat बहुत इंपॉर्टेंट है, आता है अलग से शॉर्ट नोट आता है, शॉर्ट नोट लिखने के लिए आता है, स्पीसीज ऑफ रैट्स के नाम से आएगा या तो टाइप ऑफ rat के नाम से क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, देखिए पहला पॉइंट यहां पर लिखा हुआ है, rat ऑर्डर रोडेंशिया के अंतर्गत पाई जाने वाली सब फैमिली म्यूरिनी व म्यूरिनी व जर्बिलिनी, ठीक है, म्यूरिनी व जर्बिलिनी में रखे गए हैं। rat को इनकी हैबिटेट के आधार पर, इनके वास स्थान के आधार पर मुख्यतः तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। यानी कि जो चूहे हैं इनको हैबिटेट के आधार पर तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला।
हाउस rat जो कि आपके घरों में रहते हैं। दूसरा फील्ड rat जो कि कहाँ मिलते हैं, उन जगहों पर मिलते हैं जहां पर हम लोग क्रॉप को बोते हैं, ठीक है, क्रॉप यील्ड करते हैं अपनी, लाइक खेतों में, फील्ड्स में। And rat house and field. Third है rat rat of house and field, ऐसे rat जो हाउस में रहेंगे और फील्ड में रहेंगे, ठीक है, खेतों में भी रहते हैं और घरों में भी रहते हैं। देखिए लिखा हुआ rat की कुछ इंपॉर्टेंट स्पीसीज फॉलोइंग टाइप्स हैं। फॉर एग्जाम्पल पहला है हाउस rat, ठीक है, देखिए लिखा हुआ इसका जूलॉजिकल नेम जो होता है वो रेटस रेटस होता है। इससे प्लेग नामक डिजीज कॉज होती है, अभी मैंने बताया, ठीक है, प्लेग नामक डिजीज क्या होती है, कॉज होती है, नहीं बताया तो आगे बताऊंगा, ठीक है। रेटस रेटस होता है। यह rat रेड ब्राउन या ब्लैक ब्राउन कलर के होते हैं। ये जितने भी rat होंगे या रेड ब्राउन कलर के होंगे या ब्लैक ब्राउन कलर के होते हैं, जिनकी टेल जो होती है वो लंबी होती है, इनकी पूंछ लंबी होती है। नेक्स्ट पॉइंट, यह rat की स्पीसीज ह्यूमन के लिए मोस्ट हार्मफुल स्पीसीज में से एक है, जो खेतों में, जो खेतों, जो खेतों कामा अनाजों के गोदामों व घरों में पाए जाते हैं, ठीक है। कहाँ मिलेंगे? खेतों में भी आपको मिलेंगे, फील्ड में भी मिलेंगे और अनाजों के जो गोदाम हैं वहां पर आपको मिलेंगे और घरों में स्थित रहते हैं। यह एक प्रकार की एबोरियल क्लाइंबिंग स्पीसीज यानी वृक्षों पर रहने वाले और क्लाइंबिंग यानी कूद कूद कर चलने वाले एबोरियल क्लाइंबिंग स्पीसीज होती हैं जो कि वृक्षों पर आपको देखने को मिलेंगी, लेकिन यह अपने बरो यानी बिलों में भी रहते हैं, ठीक है। यह एक प्रकार की एबोरियल क्लाइंबिंग स्पीसीज में से होती हैं, लेकिन ये अपने बरोज में भी क्या है बच्चों, पाई जाती हैं, यानी कि वहां पर ये बरो बना करके, बिल बना करके रहती हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है प्लैग, ठीक है, जिसको हम लोग ब्लैक डेथ भी कहते हैं। आज से करीबन कई साल पहले एक महामारी आई थी जिसको प्लेग कहा गया था, ठीक है, और ये ब्लैक डेथ के रूप में मानी गई थी। क्यों? क्योंकि इसमें जब जो पेशेंट होता था वो जब डेथ करता था तो उसके आर्म्स पिट पर, ठीक है, जहां जहां पर नर्व नोड्यूल्स पाए जा रहे हैं, ठीक है, वहां पर ब्लैक कलर के स्पॉट बन जा रहे थे, जिस कारण इसको ब्लैक डेथ कह रहे थे, राइट। कैसे होती, क्या होती, उसका तो कोई लेना देना नहीं है, लेकिन आप याद रखें कि जो प्लेग डिजीज होती है वो रेटस रेटस जो rat होता है स्पीसीज, इससे ही स्प्रेड होती है, फैलती है। तो ब्लैक डेथ जैसी घातक बीमारी के वाहक होने के कारण यह ह्यूमन के लिए अत्यधिक हानिकारक होते हैं, ठीक है। ये प्लेग जो होती है डिजीज, ये बैक्टीरियल कॉज डिजीज है, ठीक है, उसके कारण ही वो बैक्टीरिया को यहाँ पर क्या करते हैं ये लोग ट्रांसमिट करते हैं। फिर उसके बाद में देखिए सेकेंड हमारा है इंडियन जर्बिल, ठीक है, ये भी एक स्पीसीज है। देखिए लिखा हुआ इसका जूलॉजिकल नेम टेट्रा इंडिका होता है।
यह rat लाइट ब्राउन कलर के होते हैं। यह rat जंपिंग करने में एक्सपर्ट होते हैं, मतलब कूदने में एक्सपर्ट होते हैं। और यह rat मुख्यतः फॉरेस्ट में रहना पसंद करते हैं, जंगलों में रहना पसंद करते हैं, इंडियन जर्बिल के नाम से जो rat है, ठीक है। उसके बाद में है स्मॉल टेल रेट, ठीक है। इसका जूलॉजिकल जो नेम होता है वो क्या है, निसोकिया इंडिका। निसोकिया इंडिका इसका जूलॉजिकल नेम है। Small tail rat, that means इसकी जो पूंछ होगी वो छोटी होगी। यह रेट ब्राउन कलर के होते हैं, पहली बात। इनकी टेल जो होती है वो स्मॉल होती है और यह मुख्यतः लॉन और गार्डन में रहते हैं, ठीक है। जो लॉन है और जो गार्डन है वहां पर आपको ये देखने को मिलते हैं। फोर्थ यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है बैंडकोट rat, बैंडकूट rat, ठीक है। इसका जो जूलॉजिकल नेम होता है वो बैंडिकोटा इंडिका है। इंडिका इंडिकेट करता है इंडियन स्पीसीज है, ठीक है। बैंडिकोटा इंडिका है। और यह रेट जो होता है, यह रेट लॉन्ग हेयर व शेप में लार्ज होते हैं, ठीक है। ये लंबे बालों वाले होंगे और आकार में बड़े होते हैं, लेकिन इनकी पूंछ छोटी होती है, ठीक है। यह रेट खेतों व जंगली इलाकों में रहते हैं स्पेशली। यह रेट मोस्ट एग्रेसिव होते हैं, इनको अगर आप गुस्सा दिलाएंगे तो आपको काट भी सकते हैं। और इनमें ब्रीडिंग करने की अधिक क्षमता पाई जाती है। ये ब्रीडिंग, ब्रीडिंग करने मतलब पॉपुलेशन को बढ़ाने की क्षमता बहुत ज़्यादा है इनमें, बहुत ज़्यादा। इसके बाद में फिफ्थ हमारा आता है एल्बिनो rat. इसका जो जूलॉजिकल नेम है वो है मुस मस्कुलस, मस मस्कुलस, ठीक है। अ, इसके स्किन में पिगमेंट की कमी के कारण या वाइट कलर का दिखाई देता है। और अधिकतर आप देखते हैं वाइट कलर के चूहों को पालना पसंद करते हैं घरों में लोग, ठीक है। कुछ होते हैं लोग जो पालते हैं इसको। और स्पेशली आप देखेंगे कि जो लैब के अंदर हम कोई भी एक्सपेरिमेंट करते हैं तो वो इन्हीं चूहों के ऊपर अधिकतर किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, यह किसी भी वस्तु को हानि पहुंचाने वाले हाईली एक्टिव rat होते हैं। ये किसी को भी हानि पहुंचा सकते हैं वस्तु को। इस rat को मुख्यतः साइंटिफिक स्टडी के लिए भी यूज़ किया जाता है। आपने देखी होगी बहुत सारी हॉलीवुड मूवीज़ को, तो उसमें जो एक्सपेरिमेंटल या एडवेंचर मूवीज़ होते हैं उनमें आप देखते हैं कि जो लाइक स्पाइडरमैन को ही देख लो, वहाँ पर <laughs> सर क्या बात कर रहे हैं भाई, देखना चाहिए सब मूवीज़। आप नहीं पसंद करते कोई बात नहीं, बॉलीवुड में ही देखिए, लेकिन हर हफ्ते आप ज़रूर एक मूवी देखो, इससे आपका माइंड फ्रेश होता है, ठीक है। मैं लत नहीं लगाने की बात कर रहा हूँ, संडे टू संडे रेस्ट लिया करो पढ़ते पढ़ते। तो अभी एग्जाम चल रहे हैं, अभी नहीं, तो इस rat को मुख्यतः साइंटिफिक स्टडी के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो उनमें, उन मूवीज़ में आपने देखा होगा। अब देखिए जो डैमेज कॉज हो रहा है rat के कारण वो किस तरीके से और क्या-क्या हो रहा है उसको समझते हैं। तो देखिए लिखा हुआ है rat स्पीसीज द्वारा मनुष्य को होने वाली हानियां निम्नलिखित रूप से हैं। जैसे नंबर एक, क्या-क्या हानि है? अधिकांश rat स्पीसीज बरो नेचर के होने के कारण, ठीक है, या खेतों कॉमा भूसे व अनाजों के पास अपने डीप बरो को प्रोड्यूस करते हैं, गहरे बिलों को निर्मित करते हैं, जिस कारण अनाजों व दीवालों को हानि पहुंचती है। ठीक है, अनाजों और दीवालों को क्या पहुंचती है बच्चा? हानि पहुंचती है। नेक्स्ट पॉइंट, rat स्पीसीज अपनी फीडिंग हैबिटेट के कारण, यानी कि खाने जाने के कारण, ठीक है, अनाज के दानों आदि को अत्यधिक हानि पहुंचाते हैं, जिसके कारण मेन अटैक अनाज के गोदामों आदि पर होता है। ठीक है, और फीडिंग हैबिटेट के कारण ही आप देखते हैं जहां पर हम लोग अनाजों को स्टोर्ड करके रखते हैं वहां पर आपको rat की स्पीसीज ज़्यादातर देखने को मिलती है। जैसे कि आपके हर एक क्षेत्र में गल्ला मंडी होती है, तो आपके यहाँ भी गल्ला मंडी होगी। अगर आप वहाँ जा कर के देखें तो मॉर्निंग टाइम अगर आप वॉकिंग करने जाएँ, खेलने जाएँ वहाँ पर, तो आप देखेंगे कि अनाज जहाँ पर होगा वहाँ पर आपको ये चूहा ज़रूर मिलेगा। ठीक है, और ख़ास बात क्या ये भी देख लो कि एक सामान्य rat स्पीसीज जो वहाँ पर पाई जाने वाली rat स्पीसीज है, वो हर एक दिन में 25 से 35 ग्राम अनाज के दानों को अपने भोजन के रूप में उपयोग करते हैं। ठीक है, तो अपने खाने के लिए 25 से 35 ग्राम तक ये भोजन को खा जाते हैं। और कुछ ऐसे भी rat स्पीसीज होते हैं जो अत्यधिक मात्रा में फूड ग्रेन्स को अपने बरों में संचित करते हैं, स्टोर्ड रखते हैं। ठीक है, ये खाते तो खाते हैं लेकिन लेके जाते हैं, वो बात, वो वाली बात आ गई। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, rat के द्वारा क्रॉप प्लांट्स को सीधे हानि पहुंचती है। ठीक है, यह अत्यधिक रूप से सीरियल्स व शुगर केन की क्रॉप को हानि पहुंचाते हैं। स्पेशली फॉर्म में अगर आप देखेंगे कि जो सीरियल्स हैं, ठीक है, अनाज उगाने वाले जो पौधे हैं, ठीक है, उनको, क्रॉप को, और जो शुगर केन प्लांट है या शुगर केन जो क्रॉप है जिससे हमें क्या प्राप्त होता है, गन्ने से हमें क्या मिलता है, चीनी। ठीक है, तो उन क्रॉप्स को ये बहुत ज़्यादा हानि पहुंचाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, rat के कारण लगभग एक हेक्टेयर खेत में 50 किलोग्राम तक अनाजों की हानि हो सकती है। तो जितनी भी रेट स्पीसीज हैं ये क्या कर रही हैं, ये किसी खेत में जो वन, वन हेक्टेयर ऑफ जो फील्ड है, इस वन हेक्टेयर फील्ड में 50 केजी 50 किलोग्राम तक अनाज को ये डैमेज कर सकते हैं। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है, विभिन्न rat स्पीसीज के कारण ह्यूमन में लगभग 30 से अधिक प्रकार की डिजीज, ठीक है, 30 से अधिक प्रकार की डिजीज को फैलाया जाता है। इसमें से प्लेग, जो अभी मैंने बताया रटस रटस जो डिजीज rat है उससे ये फैलती है, plague, typhus, fever, food poisoning आदि मुख्य हैं। ठीक है, इसमें से प्लेग नामक डिजीज जो होती है वो रेटस रेटस rat के द्वारा या rat स्पीसीज के द्वारा फैलाया जाता है। ठीक है, रेटस रेटस स्पीसीज के द्वारा फैलाया जाता है। अब हम बात करेंगे various method of rat control. अब इतना ज्यादा ये रैटों ने जो अपना आक्रमण और अतिक्रमण मचा रखा है, इसको हम किस तरीके से कंट्रोल करेंगे, ठीक है, किन विधियों के द्वारा कैसे हम रोकेंगे। तो देखिए लिखा हुआ है चूहों को नियंत्रित करने के विभिन्न तरीके।
पहला पॉइंट देखें, यहाँ पर मैंने लिखा हुआ है डिफरेंट rat स्पीसीज ह्यूमन को इकोनॉमिकल हार्म पहुंचाने के साथ साथ इनके हेल्थ के लिए भी हार्मफुल होते हैं। भाई ये हमको इकोनॉमिक लेवल पर तो, आर्थिक लेवल पर तो हानि पहुंचा ही रहा है, लेकिन उसके साथ साथ ये हमारे शरीर में डिफरेंट टाइप की डिजीज को भी क्या करने की कोशिश कर रहा है, फैलाने की कोशिश कर रहा है, राइट। इन्हें फॉलोइंग मेथड्स द्वारा कंट्रोल किया जा सकता है। जैसे नंबर एक आप देखेंगे फिजिकल कंट्रोल मेथड। इसमें हम किसी भी तरीके से चूहे को नहीं मारेंगे, इसमें उसको पकड़ेंगे, ट्रैप करेंगे और फेंक देंगे या आप मार दें। दूसरा है बायोलॉजिकल कंट्रोल मेथड, तीसरा है केमिकल कंट्रोल मेथड और चौथा है रोडेंटिसाइड्स। ये चार मेथड यहां पर चूहों को कंट्रोल करने के लिए बनाए गए हैं। पहला फिजिकल कंट्रोल मेथड। rat के कंट्रोल का सबसे सिंपलेस्ट मेथड अगर आप देखेंगे तो फिजिकल कंट्रोल मेथड होता है, ठीक है। rat का जो सबसे सिंपलेस्ट कंट्रोल मेथड है वो कौन सा है? Physical control method. इसमें ना ज़्यादा पैसा खत्म होगा ना ज़्यादा समय, लेकिन हम लोग डरते हैं थोड़ा सा क्या करने के लिए, इस मेथड को यूज़ करने के लिए। जैसे इस मेथड में मुख्यतः rat ट्रैप का यूज़ किया जाता है, ठीक है। लकड़ी व लोहे से बने इस rat ट्रैप, rat ट्रैप मतलब चूहे को पकड़ने वाला ट्रैप, ठीक है, के द्वारा rat कंट्रोल का सबसे चीपेस्ट मेथड में से या चीपेस्ट मेथड के रूप में उपयोग किया जाता है। लेकिन चूहे आजकल के बड़े चालाक हैं, वो आपके झांसे में बहुत कम फंसते हैं अगर उनको खाना कम मिल रहा है। rat ट्रैप के अलावा rat कंट्रोल का एक अदर मेथड, एक अदर मेथड अल्ट्रासोनिक वेब का उपयोग करना भी होता है, ठीक है। अल्ट्रासोनिक वेब, इसके द्वारा क्या होगा, rat को इनएक्टिव करके इन्हें उस प्लेस से हटाया जा सकता है, ठीक है। यह इफेक्टिव मेथड होता है, लेकिन अत्यधिक कॉस्टली होने के कारण इसका उपयोग सीमित रूप से हो पाता है। बहुत ज़्यादा ये कॉस्टली है तो इसलिए बहुत जो कम लोग हैं बेचारे, जो गरीब लोग हैं, ठीक है, वो इनका उपयोग कम कर पाते हैं। उसके बाद में हमारा सेकेंड मेथड कौन सा है, बायोलॉजिकल मेथड, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है rat कंट्रोल का वह मेथड जिसमें rat के नेचुरल एनिमी का यूज किया जाता है, ठीक है। नेचुरल एनिमी मतलब बायोलॉजिकली फॉर्म में, जिसके द्वारा rat पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सकता है। लाइक नेचुरल एनिमी एक तो सबसे पॉपुलर है आपका कैट, ठीक है, डॉग, ईगल, ठीक है, ये क्या है, नेचुरल एनिमी है इनके। सामान्यतः इस मेथड में बर्ड्स, कैट, डॉग आदि rat के नेचुरल एनिमी होते हैं, ठीक है, जिनकी सहायता से rat पॉपुलेशन को क्या किया जा सकता है, सिंपल फॉर्म में कंट्रोल किया जा सकता है।
अब लेकिन नेचुरल एनिमी से बचने के लिए ये बिल में रहेगा और ये बहुत शातिर हो जाएगा, तब भी दिक्कत है। फिर थर्ड मेथड हम यूज कर सकते हैं, केमिकल मेथड। इसमें क्या होगा, किसी प्लेस पर rat पॉपुलेशन को कंट्रोल करने का सबसे effective method chemical control method होता है, ठीक है। इस मेथड में डिफरेंट टाइप के chemical compounds, for example fumigants, इसके ऊपर शॉर्ट नोट आता है, ठीक है, fumigants comma rodenticides comma attractant comma replicate repli repellent repellents sorry repellents, ठीक है, अट्रैक्टेंट व रिपेलेंट्स आदि का यूज किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए लिखा हुआ है, वह केमिकल कंपाउंड्स जो एयर तथा मॉइस्ट के कंट्रोल में आने पर, देखिए ऐसे केमिकल कंपाउंड जो एयर के कांटेक्ट में आएंगे या मॉइस्ट के कांटेक्ट में, मॉइस्ट मतलब जो नमी है उसके कांटेक्ट में आने पर पॉइजनन, पॉइजनस स्मोक, यानी कि ऐसा धुआं बनाएंगे जो कि कैसा होगा, पॉइजनस होगा, ठीक है, प्रोड्यूस करते हैं, उन्हें फ्यूमिगेंट्स कहते हैं। इसके मिथाइल ब्रोमाइड, इसमें मिथाइल ब्रोमाइड व कैल्शियम साइनाइड मोस्ट इफेक्टिव होते हैं। तो मिथाइल ब्रोमाइड और कैल्शियम साइनाइड जो होते हैं ये फ्यूमिगेंट्स के रूप में बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रूप में यूज किए जाते हैं और काम में आते हैं। इन फ्यूमिगेंट्स को rat बरो के पास में रख दिया जाता है, ठीक है, जिससे rat डेड अथवा इनएक्टिव हो जाते हैं, ठीक है, मर जाते हैं और इनएक्टिव हो जाते हैं। इसमें से कुछ फ्यूमिगेंट्स ह्यूमन के लिए भी मोस्ट टॉक्सिक होते हैं, अतः इनका सावधानी पूर्वक यूज किया जाना चाहिए, ठीक है। कुछ ऐसे भी फ्यूमिगेंट्स होते हैं जो हमारे लिए भी बहुत ज़्यादा हानिकारक हैं, तो इनको हम बहुत कैसे करते हैं, सावधानी पूर्वक यूज करते हैं। देखिए कुछ केमिकल कंपाउंड्स को अट्रैक्टेंट या रिपेलेंट्स के रूप में यूज किया जाता है, जिसकी सहायता से rat को रिपेल किया जा सकता है, ठीक है, rat को क्या किया जा सकता है, रिपेल किया जा सकता है, अथवा इन्हें अट्रैक्ट करके, अथवा इन्हें अट्रैक्ट करके किसी अन्य मेथड द्वारा समाप्त किया जा सकता है। आपने इनको अट्रैक्ट किया और मार दो। हम्म, इसके बाद में फोर्थ जो हमारा मेथड आता है, इस पर शॉर्ट नोट भी पूछा जाता है, रोडेंटिसाइड्स, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट मेथड है, रोडेंटिसाइड्स आता है। देखिए लिखा हुआ है, रैट्स को कंट्रोल करने की मोस्ट सिंपलेस्ट व effective method chemical control method के रूप में होता है, ठीक है, ये केमिकल कंट्रोल मेथड का एक भाग है। इस मेथड में डिफरेंट टाइप के टॉक्सिक केमिकल सब्सटेंस का यूज किया जाता है, ठीक है। वह ऑल केमिकल कंपाउंड्स जिनका यूज rat पॉइजन के रूप में rat पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है, उन्हें रोडेंटिसाइड्स कहते हैं। रोडेंटिसाइड्स क्या होते हैं? वे सभी केमिकल कंपाउंड्स जो rat की rat की पॉपुलेशन को कंट्रोल करने में किए जाते हैं, उन्हें हम रोडेंटिसाइड्स कहते हैं।
इन पॉइजनस केमिकल कंपाउंड्स को मुख्यतः एक्यूट पॉइजन व क्रॉनिक पॉइजन के रूप में क्लासिफाई किया जाता है। अब देखिए एक्यूट मतलब कम और क्रॉनिक मतलब डैमेज, खतरनाक, ठीक है। अब देखिए इसमें से अत्यधिक रूप से एक्यूट पॉइजन मतलब तीव्र जहर, सॉरी एक्यूट मतलब ज्यादा और क्रॉनिक मतलब कम, ठीक है, तीव्र जहर का उपयोग किया जाता है, जिसमें थैलियम सल्फेट, ठीक है, बैरियम कार्बोनेट, बैरियम कार्बोनेट व जिंक फॉस्फेट आदि इफेक्टिव रोडेंटिसाइड्स होते हैं, ठीक है। बैरियम कार्बोनेट, बैरियम कार्बोनेट व जिंक फॉस्फेट आदि इफेक्टिव रोडेंटिसाइड्स होते हैं। अब देखिए नेक्स्ट लिखा हुआ है क्रोनिक पॉइजन मतलब जीर्ण जहर, ये कम जहरीले होते हैं। में rat फिन्स, ठीक है, rat फिन, डेथमोर आदि इंक्लूड्स हैं, ठीक है, rat फिन, डेथमोर आदि इंक्लूड्स हैं। देखिए डिफरेंट टाइप के, डिफरेंट टाइप के rat पॉपुलेशन को, नई लाइन से एक पॉइंट लिखा हुआ इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट टाइप के rat पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए एल डी ट्वेंटी फाइव और L D fifty value, L D कहने का मतलब क्या हुआ, लीथल डेथ, यानी कि लीथल डेथ ट्वेंटी पच्चीस, पच्चीस परसेंट और लीथल डेथ पचास परसेंट रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। अगर मान लो पच्चीस परसेंट पॉपुलेशन को खत्म करना है तो L D twenty five, fifty percent तो एल डी फिफ्टी वैल्यू बढ़ा देंगे, ठीक है। देखिए लिखा हुआ है रोडेंटिसाइड्स का इफेक्टिव यूज करने के लिए poisonous food, poisonous food baits मतलब जहरीला भोजन चारा को तैयार करके एडिबल सब्सटेंस के साथ मिक्स करके टैबलेट्स के फॉर्म में यूज किया जाता है, या आप क्या कर सकते हैं इसको आटे में मिला करके रख दें। देखिए थैलियम सल्फेट का पॉइजनस फूड बेट है ना, बैट्स के रूप में अत्यधिक यूज किया जाता है। जो थैलियम सल्फेट है इसका पॉइजनस फूड बेट्स में बहुत ज्यादा यूज किया जाता है। नेक्स्ट वन देखिए लिखा हुआ है मोस्ट ऑफ रोडेंटिसाइड्स ह्यूमन के लिए भी टॉक्सिक होते हैं, अतः इनका सावधानी पूर्वक यूज किया जाना चाहिए। किसी ह्यूमन किसी ह्यूमन पर रोडेंटिसाइड्स का टॉक्सिक इफेक्ट होने पर इसके टॉक्सिक इफेक्ट्स को एंटीडोट्स के यूज द्वारा कंट्रोल या फिनिश किया जा सकता है, ठीक है। अगर मान लो किसी ह्यूमन ने रोडेंटिसाइड्स को खा लिया, जो कि खा लेते हैं बहुत सारे, ठीक है, अगर उसने खा लिया तो उसको सही करने के लिए या उसको ठीक करने के लिए एंटीडोट्स बनाए गए हैं, उसको लगा करके आप उस बंदे को ठीक कर सकते हैं, ठीक है। जिसने किसी काम की वजह से या एग्ज़ाम में फेल होने की वजह से, फिलहाल तो ये बेवकूफ़ी है, एग्ज़ाम में फेल हो गए तो दोबारा भी मौका मिलता है एग्ज़ाम देने का, या चीज़ नहीं मिल रही है घर में जो है ना लड़ाई डालने मुझे ये चीज़ चाहिए, या सबसे पॉपुलर जो फॉर्म है डेथ करने का, चूहे मार दवाई खाने का, वो है प्यार मोहब्बत, है ना। किसी से प्यार कर रहे हैं, नहीं मिल पा रहे हैं तो चूहे की दवाई खा ली, वो बात नहीं कर रही तो जहर खा लिया, है ना, उसने ध्यान देना बंद कर दिया तो जहर खा लिया। तो ये सब डराने वाली बातें हैं। अगर वो जहर खाए तो उसको थोड़ा सा और खिला दें, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो बच सकता है और वो जानता है कि वो बच सकता है, इसीलिए वो ये खाता है। तो उसको ये ना खिला करके और कोई दूसरा जहर तुरंत दे दें जिससे वो ऑन the spot ख़त्म हो जाए और आपकी जो सर का हेडेक है वो तुरंत ख़त्म हो जाए कि यार नहीं करना तो नहीं करना, ख़त्म बात है। खैर, जिद करना पाप है, नदी किनारे सांप है, तुम जैसे लोग चूहों की दवाई खा के, ठीक है, मर जाओगे। तो इसलिए जिद ना करो, आराम से रहो, माइंड को फ्रेश रखो, जिद बिल्कुल भी नहीं करो यार। माँ बाप ने आपको पाला है, पोसा, इतना बड़ा किया है और इतना बड़ा करके अब आप उनसे ये कहते हैं कि मुझे बाइक दिलाओ, मुझे साइकिल दिलाओ, मुझे ये कराओ, मुझे फ़ोन दिलाओ, नहीं दिलाओगे तो हम ये कर लेंगे। बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, मैंने देखा है एक्चुअल अपनी लाइफ में भी बहुत सारे लोगों को देखा है, ऐसे लोगों के ऊपर बहुत गुस्सा आती है। पहली बात तो तुम धन्य इस बात से हो जाओ यार, इस बात को एक्सेप्ट कर लो कि इस दुनिया में लाने वाले आपके माता पिता हैं और उन्होंने आपको ला करके आपको पाला पोसा, ठीक है, और आपको इस मुकाम तक पहुंचाने का वो प्रयास कर रहे हैं कि जिससे आप अपने पैरों पे खड़े होकर के अपने आप कुछ कर सको, ठीक है, अपने आप जो है ना उन चीज़ों को खरीद सको जिनकी डिमांड्स आपने पापा से की है, जिनकी डिमांड्स आपने मम्मा से की है, ठीक है, उन चीज़ों को आप खरीद सको, उसके काबिल आपके पापा आपकी मम्मी आपको बना रहे हैं। और आप बदले में क्या करते हैं, आप नहीं बल्कि बहुत सारे, उनकी मैं बात कर रहा हूँ बच्चों की, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बिल्कुल बहुत अच्छे से रहते हैं, मम्मी पापा का ख्याल रखते हैं, जिद नहीं करते हैं, और उनका एक सपना है कि जो भी करना है अपनी लाइफ में अपनी दम पे करना है। तो ये एक टारगेट बनाओ कि जो भी करना है जीवन में, सक्सेस होना है या कुछ भी खरीदना है, इवन आपको हेलीकॉप्टर, अब यार आदमी चांद पे भी पहुंच गया तो वो पहुंचा तो अपनी दम पे ना, तुम्हारे पापा की दम पे थोड़ी ना पहुंचा, ना वो अपने बाप की दम पे पहुंचा, है ना, वो अपनी दम पे पहुंचा। क्यों? क्योंकि उसने अच्छे से पढ़ा लिखा, उन चीज़ों को समझा और फिर वो चांद पे पहुंच पाया। आप भी चांद पे पहुंच सकते हैं, नहीं चांद पे पहुंच सकते हो तो चांद पे पहुंचने लायक तो बन सकते हो, है ना। कहने का मतलब कुछ अपने आप को इतना ज़्यादा इम्प्रूव कीजिए, अपना इतना ज़्यादा स्ट्रगल कीजिए अपनी लाइफ में, इतना स्टेबल कीजिए कि आपके पापा ये कहें कि मुझे बहुत कम अपने बेटे के लिए करना पड़ा और उसने अपने आप ही सब कुछ कर लिया। तो ऐसा ही बनिए, ऐसे माइंड को रखिए, बस अपने पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, पढ़ते रहिए। प्यार मोहब्बत इश्क मोहब्बत सब बेकार है, ध्यान दो पढ़ाई पे, कुछ बन जाओगे तो न जाने कितनी लाइनें लग जाएंगी आगे पीछे। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। अपन लोग हनी बी के ऊपर नेक्स्ट लेक्चर लेकर के आएंगे, थर्ड यूनिट का, उसमें मिलते हैं।